Welcome to examvivechna. तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, हाल ही में राजस्थान में सहायक प्रोफेसर की भर्ती को आयोजित किया गया था। इसी के तहत यहाँ पर एक परीक्षा हुई थी, उसी के प्रश्न पत्र को हम यहाँ पर आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहे हैं। ये प्रश्न पत्र हिंदी का है, जो पार्ट दो है या प्रश्न पत्र दो है। तो चलिए यहाँ पर आपके समक्ष हम कुछ प्रश्नों को शामिल करेंगे। तो जो ये प्रश्न पत्र होगा दो भागों में डिवाइड होगा, अर्थात हम इसे दो वीडियोज़ में डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये प्रश्न 150 है। अगर एक ही वीडियो में इसे कवर करेंगे तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसलिए इसके दो पार्ट्स करते हैं। हाँ, अगर लास्ट में आपको इसका एक मर्ज वीडियो चाहिए होगा तो आप बता देना, एक मर्ज वीडियो भी आपके समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर जो पहला प्रश्न पूछा गया था, प्रश्न है, सूरसागर किसी चली आती हुई गीत काव्य परंपरा का है, भले ही वह मौखिक हो, विकास प्रतीत होता है। तो बताना है कि जो ये स्थापना या उक्ति है किसके द्वारा कही गई है। तो ये उक्ति कही गई है आचार्य रामचंद्र शुक्ल के द्वारा। यहाँ पर सही विकल्प एक होगा। अगला जो क्वेश्चन है यहाँ पर सीधा देख लेते हैं, छः है। इसमें पूछा गया है, मंझनकृत मधुमालती के विषय में कौन सा तथ्य सही नहीं है। तो यहाँ पर पहला तथ्य है, इसकी कथा पूर्ण रूप से ऐतिहासिक है, और दूसरा कथन है, इसमें भारतीय काव्य रूढ़ियों का प्रयोग किया गया है। अगला है, अन्य सूफी काव्यों के समान ही इसमें भी प्रेम को ही सब कुछ माना गया है। और अंतिम कथन है, इसमें पांच अर्धाली चौपाइयों के बाद दोहे का प्रयोग किया गया है। तो यहाँ पर जो सही नहीं होगा तो वो होगा विकल्प ए, इसमें कथा पूर्ण रूप से ऐतिहासिक है। तो दोस्तों ये पूर्ण रूप से ऐतिहास-, ऐतिहासिक ना होकर काल्पनिक भी है, इसलिए यहाँ पर ये कथन गलत हो जाएगा। बाकी जो कथन सही होंगे तो वो होंगे दो, तीन और चार। अगला क्वेश्चन है दो, इसमें पूछा गया है, चौपाई दोहे का सबसे पुराना प्रयोग शायद यही है। जो कुछ पुराना साहित्य उपलब्ध है उससे लगता है कि पूर्वी प्रदेश के बौद्ध सिद्धों ने ही इस शैली में लिखना शुरू किया था। सरहप्पाभिषेक ये कथन किसका है? तो सबसे पहले तो आपको ये याद रखना है कि जो ये कथन सरहप्पा के विषय में कहा गया है या सिद्धों के विषय में कहा गया है, और किसने कहा है, तो ये आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के द्वारा कहा गया है। आपको हर एक कथन रामचंद्र शुक्ल का नहीं दिखेगा, परीक्षा में आपको अलग-अलग विद्वानों के कथन भी पूछे जाते हैं, इसे भी आपको याद रखना है। अगला जो क्वेश्चन है ये तीन है, इसमें पूछा गया है सुमेलित नहीं है। यहाँ पर आपके समक्ष चार विकल्प दिए गए हैं, इनमें से एक सुमेलित नहीं होगा। पहला है चंदन वाला रास, ये आस्कू की रचना है, तो बिल्कुल सही है। अगला जो तीसरा है उक्ति व्यक्ति प्रकरण, ये दामोदर पंडित की रचना है, तो ये भी सही होगा। अंतिम है वर्ण रत्नाकर, यह आपके ज्योतिरीश्वर ठाकुर की रचना है, तो दोस्तों ये भी बिल्कुल सही होगा। और जो दूसरा है स्थूलिभद्र रास, ये आपके विजय सेन सूरी की रचना नहीं होगी। इस प्रकार यहाँ पर जो विकल्प दो होगा गलत हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये है चार। इसमें पूछा गया है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल की दृष्टि से कौन सा कथन सही नहीं है? तो यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं। पहला विकल्प देखते हैं, अखरावट में वर्णमाला के एक एक अक्षर को लेकर सिद्धांत संबंधी चौपाइयाँ कही गई हैं, तो ये सही कथन होगा। दूसरा है, आखिरी कलाम में कयामत का वर्णन किया गया है, तो ये भी सही होगा। तीसरा है, पद्मावत में प्रेम कथा की परंपरा पूर्ण प्रौढ़ता को प्राप्त मिलती है, तो ये कथन भी सही होगा। अंतिम है, पद्मावत पूर्णतः ऐतिहासिक तथ्यों पर आधारित है, तो दोस्तों ये कथन गलत हो जाएगा। यह भी काल्पनिक और ऐतिहासिक दोनों ही तथ्यों को मिलाकर रचा गया है। तो आप देख सकते हैं किस प्रकार दो प्रश्न थे सूफी, ये ऐतिहासिकता को लेकर कहे गए थे और दोनों ही गलत होंगे। अगला जो क्वेश्चन है ये छः है। इसमें पूछा गया है, कबीरदास ऐसे ही मिलन बिंदु पर खड़े थे जहां से एक ओर हिंदुत्व निकल जाता है और दूसरी ओर मुसलमानत्व। तो ये कबीर विषयक उक्ति किसकी है? तो सबसे पहले तो याद रखना है कबीर के संबंध में कही कही गई कथन है ये, और किसने कहा है? तो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के द्वारा कहा गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये है सात। इसमें पूछा गया है, हिंदी प्रेमाख्यानक काव्य परंपरा से संबंधित असंगत कथन कौन सा है? तो चलिए देखते हैं। तो पहला होगा, निर्विवाद रूप से सभी प्रेमाख्यानक तत्सम शब्दावली प्रधान अवधि भाषा में रचित है। अगला है, ये काव्य प्रबंधात्मक शैली में रचित है। अगला है, इनके पात्र मुख्यतः दो श्रेणियों मानवीय और मानेत्वर हैं। अगला है, इन काव्यों की मूल भावना प्रेम है। तो यहाँ पर सही विकल्प चार होगा। अगला जो क्वेश्चन यहाँ पर रहेगा तो वो है आठ। इसमें पूछा गया है, निम्नलिखित के आधार पर सही विकल्प चुनिए। तो यहाँ पर जो कथन एक है इसमें पूछा गया है या बताया गया है, कबीर जो कुछ कहते थे वे शास्त्रीय ज्ञान के आधार पर कहते थे। और जो कथन दो है इसमें पूछा गया है, उनकी उक्तियां बेधने वाली और व्यंग्य चोट करने वाले होते थे। तो यहाँ पर जो सही विकल्प रहेगा तो वो होगा विकल्प बी, अर्थात कथन एक गलत हो जाएगा और कथन दो सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यह है नौ। इसमें पूछा गया है कि कौन सा कथन असंगत है। तो चलिए पहले कथन को पढ़ते हैं। कृष्णगढ़ नरेश महाराज सामंत सिंह ही प्रसिद्ध भक्त कवि नागरीदास हुए हैं, तो ये कथन सही हो जाएगा। दूसरा है, गागरोनगढ़ के राजा संत पीपा ने स्वामी रामानंद से दीक्षा ली थी, तो ये कथन भी सही हो जाएगा। अगला जो कथन है, जम्बनाथ ने अपने आदर्शों के प्रचारार्थ ब्रह्म संप्रदाय की स्थापना की थी, तो दोस्तों ये कथन गलत हो जाएगा यहाँ पर।
अगला जो कथन है, सहजोबाई ने ब्रह्मतत्व का निर्गुण सगुण निरपेक्ष अनिर्वचनीय स्थिति का अनुभूति परक वर्णन किया है। तो ये कथन भी सही हो जाएगा। यहाँ पर जो असंगत कथन होगा तो वो हो जाएगा तीन। अगला क्वेश्चन है दस, इसमें पूछा गया है पुष्टि मार्ग को जहाज़ जात है सो जाको कछु लेना होए सो लेओ। सूरदास की मृत्यु पर, जब सूरदास की मृत्यु निकट थी उस समय यह कथन किसने कहा था? तो ये कथन कहा गया था विठ्ठलनाथ के द्वारा। विठ्ठलनाथ हैं, इन्होंने, इनके द्वारा ही अर्थछाप की स्थापना की गई थी। याद रखिएगा, सही विकल्प यहाँ पर बी होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है ग्यारह, उन्होंने रचना नैपुण्य का भद्दा प्रदर्शन कहीं नहीं किया है और ना शब्द चमत्कार आदि के खिलवाड़ों में वे फंसे हैं। उनकी सी भाषा की सफाई और किसी कवि में नहीं है। शुक्ल जी का ये कथन किस कवि के विषय में था? तो जो ये कथन है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है तुलसीदास जी के संबंध में। यहाँ पर सही विकल्प ए होगा। अगला क्वेश्चन है बारह, इसमें पूछा गया है कवित विवेक एक नहीं मोरे, सत्य कहूँ लिखी कागद कोरे। तो यह विनय उक्ति किस कवि की है? तो यहाँ पर भी सही विकल्प हो जाएगा चार, तुलसीदास। अगला क्वेश्चन है तेरह, इसमें पूछा गया है भाषाभूषण के रचनाकार हैं। तो बताना है कि जो ग्रंथ है भाषाभूषण इसके रचनाकार कौन होंगे? तो यहाँ पर जो सही विकल्प रहेगा तो वो हो जाएगा विकल्प सी, जसवंत सिंह। तेरह का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते
अगला क्वेश्चन है यहाँ पर चौदह, इसमें सही विकल्प का चुनाव हमें करना है। तो जो पहला कथन यहाँ पर पूछा गया है, निर्गुण भक्ति में गुरु को वही महत्व प्राप्त है जो साधना के अन्य रूपों, ज्ञान मार्ग, सगुण भक्ति या रहस्यवाद में प्राप्त है। दूसरा कथन है, निर्गुण भक्ति का आलंबन निराकार और अगोचर है तथा सगुण भक्ति में आलंबन साकार और गोचर है। तो यहाँ पर बताना है कि कौन सा कथन सही होगा। तो जो चौदह का सही विकल्प रहेगा तो वो होगा विकल्प चार, अर्थात कथन अ गलत हो जाएगा और कथन ब सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है यहाँ पर पंद्रह, इसमें पूछा गया है मूल गोसाई चरित के रचनाकार कौन होंगे? तो यहाँ पर जो सही विकल्प रहेगा तो वो होगा विकल्प सी, बेनी माधवदास। जो मूल गोसाई चरित है इसमें तुलसीदास जी के बारे में बताया गया है। याद रखिएगा, यह प्रश्न भी कई बार बन सकता है।
अगला क्वेश्चन है, राजस्थान से संबंधित संत भक्त संप्रदाय नहीं है, तो ये होगा विकल्प डी, बार बाबरी संप्रदाय। यहाँ पर बारकरी संप्रदाय होना चाहिए था, ये लिखा है बाबरी संप्रदाय, तो सही विकल्प यहाँ पर चार।
अगला क्वेश्चन है यहाँ पर सत्रह, इसमें पूछा गया है भक्तमाल
के टीकाकार कौन है? तो जो भक्तमाल है नावादास कृत, उसके टीकाकार रहेंगे प्रियदास, जो सत्रह का सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अठारह, इसमें पूछा गया है राम भक्ति काव्यधारा से संबंध कवि नहीं है, तो ये होंगे विकल्प सी गदाधर भट्ट। बाकी स्वामी अगरदास, प्राणचंद चौहान और हृदय राम, ये तीनों ही राम भक्ति काव्यधारा से संबंधित कवि हैं, सिवाय गदाधर भट्ट के। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर उन्नीस, इसमें पूछा गया है इनमें से कौन सा कवि ज्ञानमार्गी विचारधारा से संबंध नहीं माना जाता है? तो सही विकल्प यहाँ पर रहेगा विकल्प दो ध्रुवदास। ये थे आपके सगुण भक्ति धारा से संबंधित। बाकी जम्बनाथ, मलूकदास और सुंदरदास ये तीनों ही ज्ञानमार्गी शाखा से संबंधित कवि हैं। अगला क्वेश्चन है बीस, इसमें पूछा गया है राधा वल्लभ नामक वैष्णव भक्ति संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है? तो यहाँ पर जो आपका सही विकल्प रहेगा तो वह होगा विकल्प बी हित हरिवंश। अगला क्वेश्चन है इक्कीस, इसमें पूछा गया है कौन सा विकल्प सुसंगत नहीं है? तो यहाँ पर जो सही विकल्प रहेगा तो वो विकल्प चार हो जाएगा। जो ज्ञानबोध है यह रामानंद की रचना नहीं है। बाकी जो कबीर परिचय है ये अनंतदास की रचना है, सही हो जाएगा। ज्ञान समुद्र ये सुंदरदास की रचना होगी, यह भी सही है। और जो तीसरा है ज्ञान दीपक, ये दरिया साहब की रचना है, तो ये भी सही हो जाएगा। इक्कीस का सही विकल्प यहाँ पर चार हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यह है बाईस, इसमें पूछा गया है संत दादू दयाल की शिष्य परंपरा से असंबद्ध संत है। तो कौन सा कवि है जो संत दादू दयाल का शिष्य नहीं था? तो यहाँ पर सही विकल्प रहेगा एक पीपा। बाकी सुंदरदास, रज्जबदास, गरीबदास ये तीनों ही दादू दयाल के शिष्य थे। अगला क्वेश्चन है हिंदी में रीति ग्रंथों की अविरल और अखंडित परंपरा का प्रवाह केशव की कवि प्रिया के प्राय पचास वर्ष पीछे चला और वह भी एक भिन्न आदर्श को लेकर। तो ये कथन किसका है? तो ये कथन हो जाएगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल का। तेईस का सही विकल्प चार हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर निम्नलिखित कथनों से संबंधित सही विकल्प का चुनाव कीजिए। कथन एक है रीति कविता राजा और रईसों के आश्रय में पली है। और कथन दो हो जाएगा उनकी अंतःप्रेरणा और स्वरूप की कवियों और उनके आश्रयदाता दोनों के संबंध से ही समझना समझा जा सकता है। तो यहाँ पर जो सही विकल्प रहेगा तो वो होगा विकल्प एक, अ और ब दोनों सही होंगे।
अगला क्वेश्चन है पच्चीस, इसमें पूछा गया है असंगत विकल्प का चुनाव कीजिए। तो यहाँ पर पच्चीस का सही विकल्प होगा विकल्प ए, देव और बिहारी पद्म सिंह शर्मा की रचना नहीं होगी। बाकी बिहारी और देव लाला भगवान दीन की रचना है, सही है। कविवर बिहारी जगन्नाथ दास रत्नाकर की रचना है, यह भी सही होगा। बिहारी की बाघ विभूति यह विश्वनाथ प्रसाद मिश्र की रचना होगी, यह भी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ढेल सो बनाए आए मेलत सभा के बीच, लोगन कवित की वो खेल करी जानो है, यह काव्यांश के रचयिता कौन है? तो ये काव्यांश रहेगा विकल्प सी ठाकुर का। छब्बीस का सही विकल्प तीन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विज्ञान गीता के रचनाकार कौन है? तो ये होंगे विकल्प चार केशव दास। सताइस का सही विकल्प चार हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अट्ठाईस, इसमें पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ मात्र अलंकार निरूपक नहीं है? तो सही विकल्प हो जाएगा तीन, कविकुल कल्पतरु। ये जो कविकुल कल्पतरु है ये मात्र अलंकार ग्रंथ नहीं होकर सर्वांग निरूपक ग्रंथ माना जाता है। यहाँ पर अट्ठाईस का सही विकल्प तीन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है उनतीस, इसमें पूछा गया है कौन सी रचना मात्र पिंगल या छंद निरूपक है? तो उनतीस का सही विकल्प हो जाएगा विकल्प बी वृत्त विचार। अगला क्वेश्चन है तीस, इसमें पूछा गया है कौन सी रचना रस नायक नायिका भेद निरूपक नहीं है? तो जो तीस होगा इसका सही विकल्प रहेगा चार, पद्माभरण। अगला जो क्वेश्चन यहाँ पर रहेगा तो ये है इकतीस, इसमें पूछा गया है सर्वांग विविध काव्यांग विवेचक आचार्य नहीं है। तो यहाँ पर जो इकतीस है इसका सही विकल्प हो जाएगा एक, तोष। तोष कवि हैं जो, ये सही उत्तर होगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है बत्तीस, इसमें पूछा गया है रीतिकाल के विषय में कौन सा कथन सही नहीं होगा? तो यहाँ पर जो गलत कथन होगा तो वो हो जाएगा तीन, अर्थात इस काल के रीति ग्रंथ, लक्षण ग्रंथ, संस्कृत लक्षण ग्रंथों की छाया से पूर्णतः मुक्त थे, तो ये कथन गलत हो जाएगा। बाकी एक, दो और चार ये कथन सही हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर तैंतीस, इसमें पूछा गया है आचार्य लोग तो कविता करने की रीति सिखलाते हैं, मानव व संसार से कहते हैं कि अमुकामुक विषयों के वर्णन में अमुक प्रकार के कथन उपयोगी हैं और अमुक प्रकार के अनुपयोगी। तो ये कथन किसका है? तो ये कथन रहेगा विकल्प बी मिश्र बंधुओं का।
अगला क्वेश्चन है यहाँ पर चौंतीस, इसमें पूछा गया है मती राम जी के रसराज के सम्मान पद्माकर जी का डैश भी काव्य रसिकों और अभ्यासियों दोनों का कंठार रहा है। वास्तव में ये श्रृंगार रस का सार ग्रंथ सा प्रतीत होता है। शुक्ल जी का यह कथन पद्माकर की किस रचना के संदर्भ में कहा गया है? तो ये होगा विकल्प तीन, जगत विनोद। तीन यहाँ पर सही हो जाएगा चौंतीस का। अगला क्वेश्चन है पैंतीस, इसमें पूछा गया है भक्तिकालीन रामकाव्य धारा के विषय में असंगत कथन होगा। तो ये जो असंगत कथन होगा तो ये होगा चार। यह कृष्ण काव्य के प्रभाव से पूर्णतः मुक्त है। तो ये कथन असंगत होगा, बाकी एक, दो और तीन संगत होंगे। अगला जो क्वेश्चन है यहाँ पर छत्तीस, इसमें पूछा गया है केशवदास के कृतित्व विषय कौन सा कथन सही नहीं होगा? तो यहाँ पर जो कथन गलत होगा तो वो होगा कथन एक। रामचंद्रिका में कथा के क्रमबद्ध रूप और अवसर के अनुकूल विस्तार संकोच का विषय ध्यान रखा गया है, विशेष ध्यान रखा गया है। तो ये कथन गलत हो जाएगा। बाकी इनकी सबसे अधिक कल्पना अलंकार संबंधी है, ये कथन सही होगा। अगला है चमत्कार प्रदर्शन के कारण इनकी रचनाओं में भावपक्ष की अपेक्षा कला पक्ष प्रधान हो गया है, तो ये कथन भी सही होगा। कवि प्रिया, रसिक प्रिया और छंदमाला लक्षण ग्रंथ है, तो ये कथन भी सही होगा। तो यहाँ पर जो गलत कथन होगा तो वो होगा कथन एक। अगला जो क्वेश्चन यहाँ पर रहेगा तो ये है सैंतीस, इसमें पूछा गया है किस विकल्प में सभी रचनाएं भिखारी दास की हैं। तो यहाँ पर जो सही विकल्प रहना चाहिए तो वो होगा विकल्प चार, काव्य निर्णय, रस सारांश, छंदोर्णव, पिंगल। तो ये है भिखारी दास की रचनाएं होंगी, विकल्प चार यहाँ पर सही रहना चाहिए। अगला क्वेश्चन है अठतीस, इसमें पूछा गया है मतीराम के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं होगा। तो ये होगा विकल्प तीन, रसराज के नायक नायिका अत्यधिक चतुर और क्रियाविद हैं। तो सही विकल्प यहाँ पर तीन होगा, बाकी एक, दो और चार कथन रस मतीराम के संबंध में सही होंगे। अगला क्वेश्चन है उनतालीस, इसमें पूछा गया है कौन सा कथन भूषण के व्यक्तित्व और कृतित्व के संदर्भ में सही नहीं होगा। तो उनतालीस क्या सही विकल्प हो जाएगा बी, शिवराज भूषण और छत्रसाल दशक इनके प्रबंध काव्य है। तो दोस्तों ये प्रबंध काव्य नहीं मुक्त काव्य हैं, बाकी एक, तीन और चार ये कथन सही होंगे। अगला क्वेश्चन है चालीस, इसमें पूछा गया है देवकृत सुख सागर तरंग को नायिका भेद का एक विश्वकोश किसने समझा है? तो ये समझा है डॉक्टर नगेंद्र के द्वारा। चालीस का सही विकल्प एक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है इकतालीस, इसमें पूछा गया है इनका एक एक दोहा हिंदी साहित्य में एक रत्न माना जाता है। तो शुक्ल जी ने ये कथन किसके लिए कहा है? तो ये बिहारी की बिहारी सतसई के लिए कहा गया है। इकतालीस का सही विकल्प डी हो जाएगा या चार हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है बयालीस, इसमें पूछा गया है, ये स्थापना और तर्क वाला प्रश्न है। स्थापना है, जिस कवि में कल्पना की संहार शक्ति के साथ भाषा की समाज शक्ति जितनी ही अधिक होगी उतना ही वह मुक्तक की रचना में सफल होगा। इसका तर्क है, यह क्षमता बिहारी में पूर्ण रूप से वर्तमान थी। तो यहाँ पर बताना है कि कौन सा विकल्प सही होगा, तो विकल्प दो बिल्कुल सही होगा, जो स्थापना और तर्क दोनों ही सही होंगे। बयालीस का सही विकल्प दो हो जाएगा।